क्या आपको लगता है कि भारत अब सिर्फ उभरती हुई ताकत है? फिर से सोचे, चीन, जापान और जर्मनी जैसे बड़े देश अब भारत की तरफ घबराहट भरी निगाहों से देख रहे हैं। भारत ने ऐसा कदम उठाया है जो न केवल उसकी आर्थिक ताकत को साबित करता है, बल्कि चीन की बढ़ती ताकत को भी चुनौती देता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर कैसे भारत ने विदेशी मुद्रा भंडार में एक नया रिकॉर्ड कायम किया और अब पूरी दुनिया में हड़कंप मच गया है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में, जहां हम आपको बताते हैं दुनिया भर में हो रही बड़ी आर्थिक घटनाओं के बारे में। आज हम बात करेंगे उस बड़ी खबर की जिसने दुनिया भर के आर्थिक विशेषज्ञों को चौंका दिया है। भारत ने विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में जो रिकॉर्ड तोड़ा है, उसने दुनिया के बड़े देशों की चिंता बढ़ा दी है। इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे कि ये उपलब्धि कैसे हासिल की गई और इसके पीछे की असली कहानी क्या है। सबसे पहले समझते हैं कि विदेशी मुद्रा भंडार क्या होता है और ये किसी भी देश के लिए क्यों इतना महत्वपूर्ण होता है। दरअसल विदेशी मुद्रा भंडार एक ऐसा खजाना है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा जैसे डॉलर, यूरो, पाउंड आदि को रखा जाता है। ये वो पैसा है जिसे एक देश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए इस्तेमाल करता है। जितना ज्यादा किसी देश का विदेशी मुद्रा भंडार होता है, वो उतना ही ज्यादा आर्थिक रूप से मजबूत माना जाता है। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार अब लगभग 690 बिलियन डॉलर के स्तर पर पहुंच चुका है। पिछले साल में इसमें पचानवे बिलियन डॉलर की बढ़ोतरी हुई है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। इस बढ़त ने भारत को एक नई वैश्विक पहचान दिलाई है और उसकी आर्थिक ताकत को और भी मजबूत किया है। अब बात करते हैं कि भारत की इस उपलब्धि से चीन, जापान और जर्मनी जैसे देशों को टेंशन क्यों हो रही है। इन देशों की अर्थव्यवस्था काफी लंबे समय से मजबूत रही है, लेकिन भारत अब तेजी से इनके मुकाबले में आ खड़ा हुआ है। सबसे बड़ा कारण है भारत का तेजी से बढ़ता एक्सपोर्ट। पिछले कुछ सालों में भारत ने कई ऐसे बाजारों में अपने पैर जमाए हैं जहां पहले चीन की कंपनियां राज करती थीं। चीन की कई कंपनियां खराब गुणवत्ता वाले उत्पादों को सस्ते दामों पर बेचकर वैश्विक बाजारों में अपनी पकड़ बनाए हुए थीं, लेकिन अब भारत की कंपनियां उन बाजारों में अपनी जगह बना रही है। भारत के उत्पादों की बढ़ती मांग के कारण भारत का विदेशी मुद्रा भंडार भी बढ़ रहा है। जहां चीन पहले कई सालों से इन बाजारों पर अपनी पकड़ बनाए हुए था, वहीं अब भारत धीरे धीरे चीनी कंपनियों को रिप्लेस कर रहा है।
इसके अलावा एक और चीज जिसने चीन की चिंताएं बढ़ा दी है, वो है भारत का गोल्ड रिजर्व। भारत ने हाल के वर्षों में न केवल विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ाया है, बल्कि उसने अपने गोल्ड रिजर्व को भी तेजी से बढ़ाना शुरू कर दिया है। रिपोर्ट्स के अनुसार भारत ने इस साल 30 टन से अधिक सोना खरीदा है। भारत अब सोने का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार बन चुका है और अगर सोने की खरीदारी इसी तरह जारी रही तो हो सकता है कि भारत जल्द ही चीन को भी पीछे छोड़ दे। सोने का भंडारण भारत के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर भविष्य में दुनिया भर में मुद्राओं की वैल्यू घटती है तो सोने के जरिए भारत अपनी आर्थिक स्थिरता बनाए रख सकता है। भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में जो तेजी आई है, उसका सबसे बड़ा कारण है भारत का बढ़ता हुआ एक्सपोर्ट। पिछले कुछ सालों में भारत ने यूरोप, मिडिल ईस्ट और अफ्रीका के देशों में अपने उत्पादों और सेवाओं का निर्यात बढ़ाया है। इसके कारण विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी हुई है। भारत की इस सफलता का एक और महत्वपूर्ण कारण है कि भारत ने अपनी घरेलू उत्पादन क्षमता को भी बढ़ाया है। मेक इन इंडिया जैसी योजनाओं ने भारतीय उत्पादों को वैश्विक मंच पर स्थापित करने में मदद की है और इसका सीधा असर भारत के विदेशी मुद्रा भंडार पर पड़ा है। अब सवाल ये उठता है कि भारत की अगली रणनीति क्या होगी? क्या भारत इसी तरह अपनी आर्थिक ताकत को बढ़ाता रहेगा? विशेषज्ञों की माने तो भारत ने अभी अपनी असली क्षमता दिखानी शुरू ही की है। आने वाले समय में भारत और भी बड़े कदम उठा सकता है, जिससे न केवल उसकी अर्थव्यवस्था बल्कि वैश्विक स्थिति भी और मजबूत होगी। भारत का लक्ष्य है कि वह दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बने और इसके लिए वो न केवल अपने एक्सपोर्ट को बढ़ा रहा है, बल्कि घरेलू उद्योगों को भी मजबूत कर रहा है। इसके अलावा भारत का बढ़ता हुआ गोल्ड रिजर्व और विदेशी मुद्रा भंडार उसे भविष्य के किसी भी आर्थिक संकट से निपटने में मदद करेगा। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या भारत जल्द ही चीन, जापान और जर्मनी जैसे देशों को पीछे छोड़ सकता है? आर्थिक विशेषज्ञों का कहना है कि अगर भारत इसी गति से आगे बढ़ता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। भारत की बढ़ती हुई आर्थिक शक्ति न केवल उसके पड़ोसी देशों को प्रभावित करेगी, बल्कि वैश्विक स्तर पर भी उसकी भूमिका बदल जाएगी। आज भारत की अर्थव्यवस्था पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बन चुकी है और उसकी तेजी से बढ़ती विदेशी मुद्रा भंडार ने सभी देशों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। अब बात करते हैं कि भारत की इस आर्थिक क्रांति का आम लोगों पर क्या असर पड़ने वाला है। जब किसी देश का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ता है तो उस देश की सरकार को विदेशों से सामान खरीदने में आसानी होती है। इसका सीधा असर आम लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी पर भी पड़ता है। विदेशी मुद्रा भंडार के बढ़ने से भारत का अंतर्राष्ट्रीय कर्ज भी कम होता है, जिससे देश की आर्थिक स्थिरता बढ़ती है। इसके साथ ही इसका फायदा देश की मुद्रा पर भी पड़ता है, जिससे महंगाई को नियंत्रित करने में मदद मिलती है, यानी कि भारत की बढ़ती हुई आर्थिक ताकत का लाभ सीधे देश के नागरिकों को मिलेगा। तो दोस्तों, भारत ने जो आर्थिक क्रांति की है वो न केवल उसकी वैश्विक स्थिति को मजबूत करेगी, बल्कि देश के हर नागरिक की जिंदगी को भी बेहतर बनाएगी। अगर आपको ये वीडियो जानकारीपूर्ण लगा हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, नीचे कमेंट करके हमें बताइए कि आप भारत की इस आर्थिक उपलब्धि के बारे में क्या सोचते हैं। धन्यवाद।